Hi guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये makeup लुक, और आप यकीन नहीं करेंगे कि इस makeup लुक के बेस के लिए मैंने यूज़ किया है सिर्फ और सिर्फ vicco cream. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने ये makeup लुक कैसे क्रिएट किया है तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। सबसे पहला स्टेप है फेस को मॉइस्चराइज करने का, और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ बायोटिक का मॉइस्चराइजिंग क्रीम। वैसे तो ये क्रीम ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल है, बट अगर आपकी स्किन जो है वो एक्सट्रीमली ऑयली है तो क्वांटिटी को थोड़ा सा कम रखिएगा, क्योंकि ये क्रीम काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करती है। और अगर एक्सट्रीमली ऑयली स्किन है तो मे बी आपके फेस को थोड़ा सा शाइनी बना सकती है, बट मॉइस्चराइज़र को कभी भी स्किप नहीं करना है। विंटर टाइम है तो लिप्स को भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं, और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वैसलीन, जो कि सबसे अच्छा लिप बाम है, और क्योंकि आज मुझे यूज़ करनी है लिक्विड लिपस्टिक। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ बीको की क्रीम। अगर मैं क्वांटिटी की बात करूँ तो क्वांटिटी मैंने नॉर्मल ही रखी है, जैसे हम अदर कोई क्रीम यूज़ करते हैं जस्ट वैसी ही मैंने इसकी भी क्वांटिटी रखी है। और सबसे पहले मैं इसे डॉट फॉर्म में अपने फेस पे अप्लाई करूँगी और उसके बाद मैं इसे ब्लेंड करूँगी। और सच कहूँ तो इस क्रीम को आज मैंने फर्स्ट टाइम यूज़ किया है, मतलब इससे पहले मैंने बीको की क्रीम कभी भी यूज़ नहीं की है। और ब्लेंडिंग के लिए मैं फिंगर यूज़ करूँगी, आप चाहें तो ब्रश यूज़ कर सकती हैं, बट फिंगर से ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड होगा और कवरेज भी आपको ज़्यादा अच्छी मिलेगी, इसलिए मैं फिंगर ही यूज़ कर रही हूँ और फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड करूँगी। तो ये है मेरी फाइनल कवरेज। आप देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि इसने बहुत अच्छे से फेस को कंसील और कवर कर दिया है। मेरे फेस पे जो पिंपल के मार्क्स हैं, जो ब्रेकआउट हैं, वो अभी भी दिख रहे हैं, बट मुझे लगता है कि ये इनफ है और थोड़ा बहुत कॉम्पैक्ट यूज़ करने के बाद भी कवरेज मिल जाती है। और कॉम्पैक्ट के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का फिट मी कॉम्पैक्ट। वैसे अगर आपको एक्स्ट्रा कवरेज की नीड हो तो आप इसकी सेकेंड लेयर भी अप्लाई कर सकती हैं vicco cream की, या फिर आप थोड़ा सा कंसीलर भी यूज़ कर सकती हैं। नेक्स्ट स्टेप है आईब्रोज़ का, और आईब्रोज़ को फिलिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मिस क्लेयर की आईब्रो पेंसिल, और इसमें जो मेरा शेड है वो है ब्राउन।
आई शेडो के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ makeup रेवोल्यूशन का रीलोडेड आई शेडो पैलेट और सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी एक लाइट मैट ब्राउन शेड अपनी पूरी आईलिड पे, जिससे कि आई शेडो को एक बेस मिल जाए। नेक्स्ट मैं सेम पैलेट से ये शाइनी शेड यूज़ करूँगी और इसे अपनी आईलिड पे प्लेस करूँगी। वैसे ये शेड बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, बहुत अच्छे से पिक भी होता है और बहुत अच्छे से अप्लाई भी होता है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी आईलाइनर, क्योंकि makeup थोड़ा सा सिंपल है तो मैं चाह रही थी कि आईज़ में थोड़ा सा कलर ऐड करूँ, इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का आईलाइनर जो कि शेड है ब्लू। और आजकल मुझे कलर आईलाइनर बहुत अच्छे लग रहे हैं क्योंकि इनसे आपका जो makeup लुक है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाता है और बहुत कम मेहनत आपको करनी होती है। नेक्स्ट यूज़ करूँगी मस्कारा। मस्कारा के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का कलोसल मस्कारा। मस्कारा यूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपकी लेसेस को बड़ा दिखाती हैं, आपकी लेसेस पे एक इल्यूज़न क्रिएट करती हैं। ब्लश मैं सेम आई शेडो पैलेट से एक कोरल शेड यूज़ कर रही हूँ एज अ ब्लश और ये मैंने बहुत बार आप लोगों के साथ शेयर किया है कि आई शेडो को आप एज अ ब्लश भी वियर कर सकती हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। हाइलाइटर के लिए मेरा पर्सनल फेवरेट है वेट एंड वाइल्ड का हाइलाइटर, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ अपने फेस के हाई पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए। काजल के बिना तो मेरा makeup लुक कंप्लीट हो ही नहीं सकता, इसलिए काजल के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का काजल और ये मेरा बहुत अच्छा है। इससे मैं लोअर लैश लाइन पे भी काजल अप्लाई करूँगी, साथ ही साथ अपर वाटर लाइन को भी टाइट लाइन करूँगी। लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर की smudge me not liquid lipstick और इसमें जो मेरा शेड है वो है ज़ीरो थ्री टेन फैन। ये लिपस्टिक कम्प्लीटली मैट है, ट्रांसफ़र प्रूफ है, इसलिए अपने लिप्स को अच्छे से एक्सफोलिएट और मॉइस्चराइज ज़रूर कर लें इस लिपस्टिक को अप्लाई करने से पहले। तो ये है मेरा फाइनल लुक और आप देख सकते हैं कि सिर्फ vicco cream को यूज़ करके ही आप अपना makeup लुक क्रिएट कर सकती हैं। तो आप तो अगर आपके पास vicco cream है तो आप उसी को यूज़ करके अपना makeup लुक क्रिएट कर सकती हैं। अपने बेस makeup के लिए सिर्फ और सिर्फ vicco cream ही यूज़ कर सकती हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, आपने एंजॉय किया हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।